Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। क्या दोस्तों आपने कभी सोचा है कि आपके डॉग के अंदर भी मैजिकल पावर्स हो सकती है और इसी के साथ वो अपनी पावर्स के कारण अपने पूरे शहर को बचा सकता है? और साथ ही साथ हम लोग ऐसा माउंटेन देखेंगे जहाँ पे रहने वाले सारे एनिमल बात कर सकते हैं। गाइस, आज जो मैं मूवी एक्सप्लेन करने वाली हूँ ये एक मैक्सिकन मूवी है जो कि 2020 में आई थी और इसी के साथ एक 2D animated movie है। इस मूवी का नाम है Xico's Journey, जहाँ पे मूवी के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं एक कोपी नाम की लड़की थी और इसी के साथ इसका एक दोस्त था जिसका नाम गस था। ये अपने पूरे विलेज के अंदर काइट लेके घूम रही थी, जहाँ पे इस छोटी लड़की की काइट एक टेरेस पे फंस जाती है। इसी कारण सभी लोग उससे गुस्सा हो जाते हैं। वो सभी से मदद मांगती है कि हम सभी लोग यहाँ पे सफाई जल्द ही कर लेंगे, लेकिन कोई भी उसकी हेल्प नहीं करता है। लेकिन उसका दोस्त गस और उसका डॉगी जीको उसी के साथ में था। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है एक कंपनी के अंदर, जहाँ पे उस कंपनी का ओनर अपने तीन इन्वेस्टर से बात करता है और उन्हें बताता है कि मुझे एक जगह पता चल चुकी है जहाँ पे मेरे बरसों की मेहनत पूरी होने वाली है। मैंने जो सपना देखा था माइनिंग और फ्रैकिंग का, मैं उसे पूरा करने वाला हूँ। उस जगह के अंदर मैं बहुत सारा केमिकल डालूंगा और उसके बाद में फ्रैकिंग करूंगा। इससे मुझे जमीन की गहराइयों से बहुत सारा गोल्ड मिल जाएगा। ये बात सुन के इन्वेस्टर भी खुश हो चुके थे। यहाँ हम देखते हैं कि कोपी अपनी मॉम को याद कर रही थी क्योंकि वो अपनी ग्रैंडमा के साथ रहती थी। ग्रैंडमा का नाम था नाना पेत्रा। एक दिन की बात है जब इन्हें मार्केट में लगे बेल की आवाज आने लगती है। इसका मतलब था कि सभी लोगों को इकट्ठा होना है। जब सभी लोग एक जगह इकट्ठा होते हैं तो वहाँ का मेयर मैनुअल सभी को बताता है कि हम लोग बहुत जल्द अमीर होने वाले हैं। ये जिस कंपनी से लोग यहाँ पर पहुँचे हैं ये हम लोगों को बहुत सारा पैसा और सोना देंगे, जिससे हम लोग जो मन चाहे वो कर सकते हैं। सभी लोग ये बातें सुन के खुश हो जाते हैं, लेकिन नाना पेत्रा पूछती है कि तुम आखिर ऐसा कैसे करोगे? तो मैनुअल बताता है कि हमारी इस पहाड़ी को ये लोग थोड़ा सा खुरचेंगे, बस ज्यादा कुछ नहीं करेंगे। तो नाना पेत्रा बोलती है कि तुम लोग ऐसा कभी नहीं कर सकते हो, ये माउंटेन काफी पुराने हैं और हम इसे कुछ भी नहीं होने देंगे। लेकिन वहाँ पे बाकी लोग नाना पेत्रा का बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते हैं, इसीलिए मैनुअल बाकी लोगों पे हावी हो जाता है और बोलता है कि हम जल्द ही यहाँ पे माइनिंग और फ्रैकिंग स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे पेत्रा को लगता है कि जो भी करना है उसे ही करना पड़ेगा, इसीलिए वो अपने दोस्तों से भी बात करती है, लेकिन कोई उसकी हेल्प नहीं करता। यहाँ रात होने पे मैनुअल के घर पे उसकी मॉम भी पहुंची थी, जो कि मैनुअल से पूछती है कि क्या तुम सही काम कर रहे हो ना? तो मैनुअल कहता है कि हाँ माँ, मैं बिल्कुल ठीक काम ही कर रहा हूँ, मैं अपने लोगों से कभी झूठ नहीं बोलूंगा। डिनर करते हुए कोपी नाना पेत्रा से आर्ग्यूमेंट करने लगती है और पूछने लगती है कि आप माउंटेन से क्यों बातें करती हैं? मैंने आपको काफी बार सुना है कि आप इन माउंटेन से बातें करती हैं, आखिर बात क्या है? तो पेत्रा कोपी को कुछ भी नहीं बताती है। अगली सुबह जल्दी पेत्रा घर से निकल जाती है। ये चीज इनका डॉगी जीको भी देख रहा था। कोपी सोने का नाटक कर रही थी और वो भी जब देखती है कि पेत्रा निकल गई है तो वो भी उनके पीछे पीछे काफी दूर तक जाने लगती है। बीच रास्ते में कोपी को उसका दोस्त गस भी मिल जाता है।
जो कि अब दोनों मिलके पेत्रा का पीछा करने लगते हैं। पेत्रा यहाँ पे अपने दोस्त से मिलने आई थी, जो कि उसे कहती है कि ये लोग हमारे माउंटेन के साथ में कुछ अच्छा नहीं करने वाले हैं, हमें ही अब कोई नया रास्ता देखना पड़ेगा, हमें दूत को बताना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या चल रहा है और वहाँ तक मैसेज भेजना पड़ेगा। तब पेत्रा का फ्रेंड कहता है कि मैं बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ और इसके साथ तुम भी अब इस माउंटेन पे नहीं जा सकती हो। इन दोनों के कन्वर्सेशन से कोपी को पता चलता है कि उसकी मॉम भी माउंटेन के अंदर ही है, इसी कारण कोपी बिना पूरी बात सुने ही वहाँ से भाग जाती है। गस जब पीछे देखता है तो उसे कोपी नहीं मिलती है। हम देखते हैं कि कोपी अकेले ही माउंटेन्स पे पहुँच चुकी थी अपनी मॉम को ढूँढने के लिए। नाना पेत्रा और इसके ये दोनों दोस्त माउंटेन्स के रखवाले थे, इसी कारण इनके पास में तीन मैजिकल स्टोन थे। पेत्रा ये तीनों मैजिकल स्टोन इकट्ठे करती है। तभी इनके पास में गस आता है और बोलता है कि कोपी ने आपकी बातें सुन ली थी, इसी कारण वो अपनी मॉम को ढूँढने के लिए अकेले ही माउंटेन पे चली गई है। पेत्रा काफी डर जाती है और बोलती है कि उसे तो अकेला नहीं जाना चाहिए था, वो बहुत छोटी है, और वो बाकी की सारी बातें समझा देती है गस को। गस बोलता है कि मैं अकेला जाके उसे ले आऊंगा और साथ ही दूत को भी मैसेज दे दूंगा। यहाँ गस भी अब माउंटेन पे पहुंच चुका था। पेत्रा अपने माउंटेन से प्रेयर करती है कि मेरे बच्चों का ख्याल रखना। हम ये भी देखते हैं कि जीको को बार बार कोई आवाजें आ रही थी। आगे जब रास्ता खत्म होने वाला था तो कोपी देखती है कि उसके पीछे एक टॉकिंग रैबिट खड़ा था जो कि उससे बातें कर रहा था, और साथ ही साथ ये लोग ये भी देखते हैं कि जीको का कलर चेंज होने लग गया है। तो उस टॉकिंग रैबिट से कहती है कि मैं अपनी मॉम को यहाँ ढूंढने आई हूँ, इसी के साथ दूत हमें कहाँ मिलेगा तुम ये भी बताओ। और अब यहाँ पे गस भी पहुँच चुका था मैजिकल स्टोन लेके। टॉकिंग रैबिट इन लोगों के सामने माउंटेन के दरवाजे खोल देता है और बताता है कि दरवाजे जल्द ही बंद हो जाएंगे, तुम्हें इसके अंदर जाके बाकी के रास्ते मिल जाएंगे। अब यहाँ पे गस, कोपी और जीको इस माउंटेन की दीवार से अंदर पहुँच जाते हैं, जहाँ पे एक अलग ही दुनिया थी। यहाँ ये लोग देखते हैं कि सारे पेड़ पत्थर के बनते जा रहे हैं, बस एक ही बचा हुआ पेड़ है जो कि अभी तक पत्थर नहीं बना था। यहाँ पे बीच बीच में जीको अपना कलर भी चेंज करता जा रहा था। वो पेड़ उन बच्चों को बताता है कि हम धीरे धीरे सभी पत्थर में बदलते जा रहे हैं, तुम मेरे ये टीयर्स ले जाओ जो कि तुम्हें आगे हेल्प करेंगे। जब तक ये माइनिंग और फ्रैकिंग बंद नहीं होगी तब तक हम लोग मरते जाएंगे। यहाँ हम देखते हैं कि कंपनी वालों ने माइनिंग का काम स्टार्ट कर दिया था और इसी के साथ लोगों को रोकने के लिए फोर्स भी भेज दी थी। यहाँ गस की मॉम कार्मेन पहुँचती है पेत्रा के पास में और पूछती है कि क्या आपने गस को देखा है। और दूसरी तरफ कोपी और गस को मिलता है एक और टॉकिंग क्रीचर जो कि एक तरीके से जादूगर चोर था। बच्चे उस क्रीचर से पूछते हैं कि हमारे पास में स्टोन और ट्री की टीयर्स हैं और अब हमें दूत को ढूंढना है जो कि हम लोगों की हेल्प कर पाए। तो वो क्रीचर अपने साथ इन बच्चों को एक ट्री में ले जाता है। यहाँ कार्मेन को पता चलता है कि पेत्रा ने अकेले ही बच्चों को माउंटेन पे भेज दिया है, जहाँ पे माइनिंग का काम चालू हो चुका है और बड़े बड़े बॉम्ब लगने के कारण इन बच्चों को कुछ भी हो सकता है। इसी कारण कार्मेन अकेले ही माउंटेन पे जाने के लिए निकल पड़ती है। पीछे पीछे पेत्रा और उसके फ्रेंड भी आते हैं। यहाँ पे ये टॉकिंग क्रीचर बताता है कि जीगो एक नॉर्मल डॉग नहीं है, बल्कि एक मैजिकल डॉग है और तुम लोगों को इसे पहचानना पड़ेगा। आज से काफी सालों पहले जीगो के ग्रैंड ग्रैंड फादर इस माउंटेन पे आए थे और उसी की ब्रीड का जीगो है, जो कि एक मैजिकल डॉग है। इसकी पावर्स के कारण कोई भी जिंदा हो सकता है। जीगो कहता है कि मैं तो एक नॉर्मल डॉग हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ। लेकिन तब वो क्रीचर बोलता है कि जीगो बहुत कुछ कर सकता है और तब वहाँ होने वाली माइनिंग की आवाज से वो क्रीचर मरने की एक्टिंग करता है और इसके बाद में गस, कोपी और जीको आगे बढ़ते हैं। जैसा कि इस टॉकिंग क्रीचर ने बताया था कि तुम्हें काफी दूर तक पैदल जाना पड़ेगा, तब जाके तुम उसे ढूंढ सकते हो जो कि इन मैजिकल स्टोन को यूज करना जानता हो। यहाँ पे मैनुअल कंपनी के लोगों को कहता है कि आपने मुझे ये नहीं बताया था कि आप इतने ज्यादा बॉम्ब ब्लास्ट करेंगे। तो उस कंपनी का ओनर कहता है कि मुझे तुमसे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। और इसके बाद में देखते ही देखते यहाँ पे काफी सारे लोग आ चुके थे। कार्मेन कहती है कि मेरे बच्चे माउंटेन के अंदर गए हैं, तुम एक बार पहले मेरे बच्चों को ढूंढने की कोशिश करो। तो मैनुअल कहता है कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं बच्चों को वापस ले आऊंगा। लेकिन तभी वो कंपनी के ओनर के पास जाके कहता है कि मैं इन्हें जेल में भी डलवा सकता हूँ। इस बात से पेत्रा को गुस्सा आ जाता है और वो मैनुअल को एक चांटा लगा देती है। इसी कारण मैनुअल इन सब लोगों को जेल के अंदर बंद कर देता है। यहाँ पे बच्चे धूप से भरे रेगिस्तान के अंदर काफी दूर तक चले जा रहे थे। ये रेगिस्तान अभी भी गाइस माउंटेन के अंदर ही था, यानी कि एक नई दुनिया। जीको भी अपना कलर बार बार में चेंज कर रहा था और तभी यहाँ पे फिर से एक और न्यू क्रीचर मिलता है जो कि बोल भी सकता था और इसी के साथ इसके पास वेनम भी था। ये बच्चों के ऊपर अटैक करता है, लेकिन जीको उसे वहाँ से एक बार के लिए तो भगा देता है। बच्चों को यहाँ पे पीने का पानी मिलता है। तभी वहाँ पे कोपी कहती है कि मैं तो बहुत थक गई हूँ और इसके बाद में फिर से वो क्रीचर आता है जो कि कोपी के ऊपर अटैक कर देता है। कोपी अब धीरे धीरे बहुत बीमार पड़ने लग गई थी। जीको कहता है कि मैं जल्दी से जाके दूत को ढूंढता हूँ ताकि वो आके हमारी हेल्प कर सके। यहाँ पेत्रा की फ्रेंड बाकी लोगों को जेल से बाहर निकलवा देती है और ये लोग सोचते हैं कि अब हमें ज्यादा लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा और इन कंपनी वालों की सच्चाई बतानी पड़ेगी। यहाँ पे जीको बहुत दूरी तक भागता रहता है और माइनिंग के कारण माउंटेन में क्रैक आ जाते हैं। यहाँ पे कंपनी का ओनर अब जमीन के अंदर पॉइजन लिक्विड डलवाने लगता है, जिसके कारण वो बड़ा सा ब्लास्ट कर सके। जीको यहाँ पे बड़ी ऊंचाई से नीचे गिर जाता है, जहाँ पे उसे उठाने के लिए एक मैजिकल सोल आती है। ये सोल और किसी की नहीं बल्कि कोपी की मॉम की थी। वो बताती है कि मैं तो हमेशा से ही इसी माउंटेन में थी। वो एक स्टोरी बताती है कि आज से कई सालों पहले ऐसे ही किसी कंपनी ने इस माउंटेन को तोड़ने की कोशिश करी थी। उस माउंटेन को बचाते बचाते कोपी के फादर की डेथ हो गई थी और इसी कारण मैं इस माउंटेन पे ही रहने लग गई थी। इसकी रक्षा करना ही मेरा काम है। तो तुम जीको जाओ और कोपी को बता दो कि मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ और तुम उसे ठीक भी कर सकते हो।
जीको बताता है कि मैं उसकी हेल्प कैसे करूँगा, तो वो मैजिकल सोल जीको को सब कुछ बता देती है कि तुम्हें कोपी को कैसे ठीक करना है। यहाँ जीको एक ईगल पे उड़ के कोपी के पास में वापस पहुँचता है, जहाँ पे गस कोपी को ठीक करने की कोशिश कर रहा था। दूसरी तरफ वो कंपनी के लोग रुक ही नहीं रहे थे और हर जगह ब्लास्ट करने वाले थे। तब मैनुअल की मॉम आके मैनुअल को बोलती है कि तुमने ये बहुत बड़ी गलती की है, तुम ऐसा नहीं कर सकते हो। यहाँ पे जीको अब कोपी के पास पहुँच चुका था और वो ट्री के टीयर्स को लेता है और इसी के साथ में मैजिकल स्टोन को भी लेता है और इसके बाद में अपनी पावर से कोपी को उठाने की कोशिश करता है, लेकिन तब भी कोपी नहीं उठ पाती है। इसी कारण सभी लोग रोने लगते हैं। जब जीको के आंसू कोपी के ऊपर पड़ते हैं तो उसके बाद में कोपी की भी आंखें खुल जाती है और उसके अंदर से पॉइजन का असर खत्म हो जाता है। लेकिन अभी भी इन बच्चों का पीछा इस दूसरे क्रीचर ने नहीं छोड़ा था। यहाँ पे इन सभी क्रीचर्स के बीच में फाइट होने लगती है और तभी यहाँ पे एक मैजिकल डियर भी पहुँचता है जो कि जीको को बताता है कि अब जो भी करना है तुम्हें ही करना है। तब जीको अपनी सारी पावर्स इकट्ठा करता है और इसके बाद में जीको के ऊपर विंग्स भी लग जाते हैं। जीको के अंदर इतनी ज्यादा पावर्स आ जाती है कि वो माउंटेन के अंदर से निकलने लगती है, सारी आर्मी को एक तरफ कर देती है और बाकी लोगों को एक तरफ कर देती है। उसकी पावर्स के कारण एक और क्रीचर खड़ा हो जाता है जो कि डस्ट का था। वो डस्ट का क्रीचर सारी बड़ी बड़ी मशीनों को बंद कर देता है और तोड़ देता है। जीको की पावर से कंपनी के ओनर और इन्वेस्टर भी अब छोटे से इंसेक्ट में बदल जाते हैं। अब वो डियर वहाँ पे सभी लोगों के सामने आता है और इसी के साथ में वो बाकी क्रीचर भी आते हैं जो कि उस माउंटेन की हमेशा से देखभाल करते हैं। वो बताते हैं कि ऐसे इंसान आते रहेंगे जो कि यहाँ पे माइनिंग और फ्रैकिंग करते रहेंगे, इसी कारण यहाँ पे किसी न किसी इंसान को रुकना ही पड़ेगा। मैनुअल को खुद की गलती का एहसास हो जाता है और अब इस माउंटेन की रक्षा करने के लिए वो खुद चला जाता है। इसी कारण अब कोपी की मॉम इंसान में वापस बदल जाती है जो कि अपनी बेटी के पास में फिर से आ जाती है और इसी के साथ अब ये मैजिकल डॉग जीको भी इस माउंटेन का हमेशा से ख्याल रखने लगता है। तो गाइस, कैसी लगी आप सभी लोगों को ये मूवी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट मूवी में, तब तक के लिए टाटा।